गुड मॉर्निंग एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आपका prepp pointers में। आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं पॉइंटर्स में, एक बार देख लेते हैं ब्रीफली। येटिंग हॉल प्रोजेक्ट ये कर्नाटका के अंदर चलाया जाने वाला है, इसके अनाउंसमेंट भी हो चुकी है, लेकिन वहाँ पे कुछ एनवायरमेंटल कंसर्न्स हैं जिसकी वजह से सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे नोटिस इशू किया है, तो इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, बहुत डिटेल में जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। वाइट नोज सिंड्रोम जो कि अमेरिका के अंदर इस समय फैला हुआ है, तो जो वहाँ पे बैट्स होती हैं उनके अंदर ये पाया जाता है और ये कैसे ह्यूमंस को भी इम्पैक्ट कर रहा है, तो ये हम लोग देखने वाले हैं। आप इस तरह से कह सकते हो कि बायोडाइवर्सिटी लॉस का ह्यूमन के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है, this is one of the best example. Anyways, I N S Malpe and I N S Malki ये क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। बेसिकली इंडियन जो नेवी है उसके अंदर हम लोगों ने दो एंटी सबमरीन जो है वेसल्स को इंक्लूड किया है, जिसके बारे में बात करेंगे। करक्यूमा उंगबेनिसिस ये एक तरह का स्पीसी है जो कि डिस्कवर किया गया है नागालैंड के अंदर, बड़ा ही दिखने में खूबसूरत होता है, इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी होती हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। Because आपको अच्छे से पता है कि जो न्यू स्पीसीज डिस्कवर होते हैं यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक होता है, तो इसलिए हमेशा मैं इनको इंक्लूड करता हूँ। उसके अलावा सुगम्य भारत ऐप, भारत ऐप क्या थी जो हम लोगों ने लॉन्च किया था, अभी न्यूज़ में क्यों है, थोड़ा बात कर सकते हैं। उसके अलावा डेमस अंडर कृषि विज्ञान केंद्र जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बेसिकली जो जो यूनिट्स होती हैं जो क्लाइमेटिक फोरकास्ट करती हैं उसके बारे में बात करेंगे। और पोलरिस डॉन मिशन क्या है जो कि अमेरिका में चलाया गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे सीधा टॉपिक पे, ज़्यादा डिले नहीं करते हैं। और आ, कुछ बच्चों का कमेंट आ रहा था, सर ये कंटेंट हमें मिलता है क्या? बिल्कुल मिलता है। एक्चुअली अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो वहाँ पे स्टूडेंट्स की कॉपी आपको अलग से मिल जाती है, आप वहाँ पे टॉपिक को पढ़ सकते हो। आ, ये टॉपिक सिर्फ और सिर्फ the Hindu newspaper के नहीं है, इसमें down down to earth, the Hindu, Indian Express, Hindustan Times या और भी बहुत सारी वेबसाइट है। जो लगता है हमें कि जो बेस्ट है आपके लिए, सात टॉपिक है वो हम लोग यहाँ पे इंक्लूड करते हैं। उसके अलावा और भी टॉपिक्स हो सकते हैं जो इंपॉर्टेंट है, वो थोड़े बहुत यहाँ पे मिस आउट हो जाते हैं, तो हमारी जो वीकली करंट अफेयर की क्लास होती है उसको मैं वहाँ पे कवर करवा देता हूँ। और उसमें मेंस वाले टॉपिक भी कवर होते हैं जो कि एडिटोरियल या जनरल टॉपिक्स होते हैं जो मेंस के पर्सपेक्टिव से होते हैं, और वीक में जितने टॉपिक्स होते हैं प्रीलिम्स के लिए वो भी वहाँ पे कवर करवाए जाते हैं, तो आप हमारी वीकली क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हो। चलिए, तो आ, ये, आ, येत्तिना हॉल प्रोजेक्ट क्या है बेसिकली? ये प्रोजेक्ट कई साल पहले लॉन्च किया गया था, बेसिकली दो हज़ार चौदह के अंदर इसकी अप्रूवल हुई थी और इसके अंदर फ्यू थाउजेंड करोड़ रुपीस दिए जाने थे। तब से लेके इसके ऊपर अलग अलग तरह की स्टडीज़ हो रही थी। और स्टडीज़ बेसिकली क्यों हो रही थी, क्योंकि यहाँ पे कुछ प्रोजेक्ट के अंदर कुछ लैंड एरिया भी जो आने वाला है वो फॉरेस्ट के अंदर भी इंक्लूड है, कुछ फॉरेस्ट लैंड को भी हम लोग यहाँ पे डालने वाले हैं। बेसिकली प्रोजेक्ट क्या है, वहां पे एक रिवर है नेत्रावती रिवर, ठीक है, इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं। हम लोग क्या करने वाले हैं, इन छोटी छोटी ट्रिब्यूटरीज से पानी को पंप करके ठीक है, एक डैम बनाएंगे और उस उस डैम से फिर हम लोग कुछ जगह पे इरिगेशन प्रोवाइड करवाने वाले हैं। तो बेसिकली ये पूरा प्रोजेक्ट था। मैं था कह रहा हूँ, पास्ट टेंस में कह रहा हूँ क्योंकि अब फिलहाल इसका अप्रूवल हुआ नहीं है। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में हालांकि इसकी शुरुआत हो चुकी है, लेकिन इसको लेकर इशू क्रिएट हो गया। इशू ये हुआ कि इस प्रोजेक्ट के अंदर फ्यू थाउजेंड फ्यू थाउजेंड भी नहीं, basically twelve hundred something hectare land जो है वो आने वाली है इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर, जिसमें से आधी लैंड वो जो है वो फॉरेस्ट लैंड है, मतलब फॉरेस्ट को डाइवर्ट करना पड़ेगा। अब फॉरेस्ट को डाइवर्ट करना एक बहुत सेंसिटिव मुद्दा हो गया। अब समस्या ये हुई कि जब इस प्रोजेक्ट को अप्रूवल किया जा रहा था कर्नाटका की गवर्नमेंट के द्वारा, उस समय कुछ फॉरेस्ट को जिसको डाइवर्ट किया गया या जिसको शो किया गया कागजों में, पेपर्स में कि यह डाइवर्ट हम लोग करेंगे, वो ऐसी फॉरेस्ट लैंड है जिसकी प्रॉपर डिमार्केशन हुई नहीं थी। जब हम लोग सैटेलाइट से मैपिंग किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, तो और जो स्टेट ने मैपिंग किया था उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इश्यूज मिले, इनकंसिस्टेंसीज मिली। कुछ ऐसा एरिया जो कि लैंड जो कि फॉरेस्ट एरिया था वो नॉन फॉरेस्ट एरिया दिखा के उसको भी इंक्लूड कर लिया गया। तो बेसिकली यहाँ पे कई तरह के इश्यूज जो है वो प्रैक्टिकल वाले नजर आने लगे। और अब क्या हुआ, Ministry of Environment Forest and Climate Change ने कर्नाटका की सरकार को यह कहा कि भैया आप इस प्रोजेक्ट की हमें डिटेल रिपोर्ट दीजिए, आपने जो लैंड के मैपिंग आपने किया है उसके अंदर जो इनकंसिस्टेंसी है वो क्यों हुई, आपने फॉरेस्ट लैंड को कन्वर्ट करने के लिए क्यों चुना जबकि वहां पे ऑल्टरनेटिव साइट भी उपलब्ध थी, वो अवेलेबल थी, आप उसके लिए क्या करो, आपने क्यों किया। देखिए, जब फॉरेस्ट लैंड को यूज किया जाता है किसी नॉन फॉरेस्ट पर्पज के लिए, किसी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए किया जाता है, तो उतनी ही लैंड पे आपको फॉरेस्ट लगाना पड़ता है, ये एक रूल होता है। सरकार ने यह कहा कि आप जितनी फॉरेस्ट लैंड को यहां पे कट करोगे उसके लिए जो कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन प्लान है आपने वो क्यों नहीं सबमिट किया, और जो वाइल्ड लाइफ का माइग्रेशन है वो आपने क्यों नहीं सबमिट किया। तो उसकी वजह से यहां पे कुछ इश्यूज हैं, तो सरकार ने नोटिस दे दिया। वो अभी मामला आगे बढ़ेगा, ठीक है, तो कोर्ट में भी जा सकता है बेसिकली। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ। ये एक ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट और इरिगेशन प्रोजेक्ट है जिसके अंदर twenty four point zero one T M C water वो हम लोग ऐसे एरिया में डाइवर्ट करने वाले हैं जो कि ड्रोट प्रोन है, है ना। कर्नाटका अगर आप देखें, सॉरी, ये अगर हम लोग इंडिया की कोस्ट लाइन को देखें तो कर्नाटका, यहाँ पे हमारा वेस्टर्न घाट है, कर्नाटका का बहुत सारा हिस्सा जो है वो वेस्टर्न घाट के रेन शेडो जोन में आता है, तो यहाँ पे रेनफॉल कम होता है। और बहुत सारी रिवर्स ऐसी हैं कर्नाटका में जो कि वेस्ट फ्लोइंग है, मतलब वो वेस्टर्न घाट्स की से जो है ओरिजिनेट होती हैं और बे ऑफ बंगाल की तरफ जाती हैं। इन कुछ रिवर में से वाटर को डाइवर्ट करके इस ड्रोट प्रोन एरिया के अंदर ट्रांसफर करना, एक तो पानी की पीने की समस्या है और इरिगेशन की समस्या है, ताकि दोनों दूर हो जाएं। तो बेंगलुरु, रूरू, रामनगर, हसन, कई तरह के ऐसे सिटीज़ हैं बड़े बड़े जहाँ पे ये पानी जो है वहाँ पे जाएगा। पचहत्तर लाख लोगों को इससे पीने का पानी मिलेगा। अब देखा जाए तो प्रोजेक्ट की नीयत खराब नहीं है, भी पानी पीने के लिए सबको चाहिए, इरिगेशन के लिए सबको चाहिए। दिक्कत है इसका इंप्लीमेंटेशन में, जो फॉरेस्ट लैंड का जो मिसयूज यहाँ पे हो रहा है उसकी वजह से। और आपको पता है कि भाई ये हिली एरिया है तो लैंडस्लाइड के चांसेस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। इस प्रोजेक्ट पे पिछले दो तीन साल में कुछ काम हुआ था और वहाँ पे नेशनल हाईवे सेवेंटी फाइव जाता है जहाँ पे लैंडस्लाइड हुआ था इस बार। ऐसा माना जाता है कि इस लैंडस्लाइड के लिए यही प्रोजेक्ट भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि ये project ecological sensitive Western Ghat में होके जाता है। और अभी फिलहाल इस प्रोजेक्ट के लिए ten point thirteen hectare forest land को कन्वर्ट किया गया और बाद में और भी ज़्यादा किया जाएगा। तो ये बेसिकली मामला थोड़ा सा लीगल है, सेंटर स्टेट के बीच में कुछ इश्यूज हैं उसको लेके है, तो थोड़ा सा आगे जाके देख सकते हैं इसके बारे में। बस आपको प्रीलिम्स के लिए याद रखना है कि ये प्रोजेक्ट कौन से स्टेट से बिलोंग करता है और कौन सी रिवर जो है इसमें वो इन्वॉल्व है। नेत्रावती रिवर है, ये आपको मैंने बता दिया। चलिए, white nose syndrome. White nose syndrome क्या है? बेसिकली ये बैट्स के अंदर पाया जा रहा है। बैट्स तो समझते हो ना, चमगादड़। ये बैट्स को इन्फेक्ट करता है। ये एक फंगल डिसीज है, पहली बात तो ये आपको पता होना चाहिए, सबसे बड़ी बात प्रीलिम्स के लिए। नॉर्थ अमेरिका में ज़्यादा देखा गया है। थोड़ी अगर मैं आपको हिस्ट्री इसकी बताऊं, दो हज़ार छह में पहली बार इसको वहां पे ऑब्जर्व किया गया था। दो हज़ार छह से लेकर दो हज़ार पंद्रह के बीच में अमेरिका में बैट्स की पॉपुलेशन चालीस परसेंट से सत्तर परसेंट कम हो गई है कुछ स्पीसीज में, बैट्स की कुछ स्पीसीज में इतनी पॉपुलेशन कम हो गई। ठीक है, अब बैट्स की इतनी पॉपुलेशन कम होगी, इससे क्या नुकसान हुआ? ये जो बैट्स थे ना वो इंसेक्टिवोरस हैं, मतलब वो इंसेक्ट्स को खाते हैं। ये वही भी इंसेक्ट होते हैं जो कि हमारी फसलों को बर्बाद करते हैं, हमारी क्रॉप्स को डैमेज करते हैं। तो ये जो बैट्स हैं वो हमारी क्रॉप्स को एक्चुअली प्रोटेक्ट करती हैं फ्रॉम this paste, जो कीटाणु होते हैं उनसे बचाती है। अब समस्या यह है कि भैया जब बैट्स ही मर गए तो पेस्ट्स की पॉपुलेशन बढ़ गई, क्रॉप का डैमेज हो गया। अब जब क्रॉप का डैमेज हुआ तो वहां के जो फार्मर्स हैं उन्होंने ज्यादा पेस्टिसाइड्स का यूज करना शुरू कर दिया। ये तो आपस में पूरा रिलेशन है, नेचर और इकोसिस्टम का बैलेंस है। जो पेस्ट थे क्रॉप्स को डैमेज करते थे, बैट्स उन इंसेक्ट को खाते थे। बैट्स जब मर गए because of the disease, pest की पॉपुलेशन बढ़ गई। पेस्ट की जब पॉपुलेशन बढ़ी, क्रॉप डैमेज हो गई। क्रॉप डैमेज होने लगी तो किसानों ने पेस्टिसाइड का यूज करना शुरू कर दिया ज्यादा। चालीस परसेंट से भी ज्यादा कुछ एरियाज में पेस्टिसाइड का कंजप्शन बढ़ गया है। अब ये पेस्टिसाइड कहाँ जाएंगे? ये तो क्रॉप्स में जाएंगे, हम जो खाना खाते हैं, भोजन खाते हैं उसमें जाएंगे, हमारी फूड का पार्ट बनेंगे। अब भी क्योंकि आपको अमेरिका में कुछ जगह पे लोग ज़्यादा पेस्टिसाइड कंज्यूम करने लगे इनडायरेक्ट वे में, तो वहाँ पे ये देखा गया कि जो ह्यूमन इन्फेक्ट हैं उनकी मोर्टेलिटी रेट भी बढ़ गया है। छोटे जो बच्चे होते हैं उनकी डेथ रेट बढ़ गया है because of the over consumption of these pesticide foods.
ठीक है, ये एक रिलेशन आपको यहाँ पे देखना है। उस पर्सपेक्टिव में आपको व्हाइट नोज सिंड्रोम के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन होना जरूरी है। ठीक है, तो ये फंगल डिसीज है, बैट्स को होता है। जो केव्स होती हैं, डीप केव्स होती हैं, वहां पे वो फंगल लगता है। ये बैट्स जब हाइबरनेशन में जाती हैं, देखिए सर्दियां वगैरह जब बहुत ज़्यादा होती हैं ना, तो ये केव्स में हाइबरनेशन में चली जाती हैं, तो दो तीन महीने तक वहां पे रहती हैं। लेकिन इस फंगल डिसीज की वजह से ये कंप्लीटली हाइबरनेशन में नहीं जा पाती, बीच बीच में जो है उठती रहती हैं, जागती रहती है। हाइबरनेशन का मतलब होता है डीप स्लीप। डीप स्लीप में जैसे जो हमारे पोलर बेयर्स होते हैं वो भी डीप स्लीप में चले जाते हैं, हाइबरनेशन में जाते हैं, क्योंकि बीच बीच में उठते रहते हैं, जिसकी वजह से ये मर जाते हैं, स्टारवेशन से मर जाते हैं। हाइबरनेशन का पर्पस होता यही है कि आप जब हाइबरनेशन में कोई एनिमल जाता है तो उसका बेसिकली पर्पस ये है कि अपनी एनर्जी को स्टोर करना है, उसको बचाना है, क्योंकि विंटर में बाहर फूड अवेलेबल नहीं होता, तो ये डीप स्लीप में चले जाते हैं, सो जाते हैं। लेकिन भाई अगर बीच बीच में उठते रहोगे तो एनर्जी तो कंज्यूम करनी पड़ेगी, जिसकी वजह से इनकी डेथ हो जाती है। तो अमेरिका में डिक्लाइन होने लगी बैट्स की पॉपुलेशन फोर्टी टू सेवेंटी परसेंट, कहीं कहीं पे नाइन्टी परसेंट भी। पेस्टिसाइड का ज़्यादा यूज़ होने लगा और इससे ह्यूमंस की डेथ होनी शुरू हो गई। इस कॉन्टेक्स्ट में आप इसको याद रखोगे। इंडिया में फिलहाल इसको ऑब्जर्व नहीं किया गया है, अमेरिका में ये ज़्यादा कंसर्न है। चलिए ठीक है, I N S Malpe and the I L S I N S Mulki, basically ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर वेसल है, वॉर के टाइम पे यूज़ होता है। इसमें सेंसर्स लगे होते हैं, सोनार लगा होता है, तो जब ये ओशन वाटर में जाता है तो वहाँ पे जो सबमरीन्स हैं, दुश्मन की जो सबमरीन्स हैं, आ, उनको ये डिटेक्ट कर सकता है, वो उसकी इंफॉर्मेशन हमारी फोर्सेस को दे सकता है, इसलिए इसका यूज़ किया गया। अब दो हज़ार उन्नीस में ऐसे ही एट सबमरीन्स का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था, ठीक है, और उसमें से अभी ये सबमरीन्स इंडिया को, मतलब हमारी जो I N navy है उसको ये दे दी गई है। फिलहाल इसके कुछ ट्रायल्स वगैरह होंगे और बाद में इसको हमारी नेवी के अंदर इंडक्ट कर लिया जाएगा। इसका नाम रखा गया है I N S Malpe and I N S Mulki. क्यों रखा गया है? क्योंकि मालाबार कोस्ट के अंदर ये जो जो है तो पोर्ट पड़ती हैं, ठीक है, तो जो कोचिन शिपयार्ड है हमारा वो इस उन्होंने इसको बना रहे हैं और अस्सी परसेंट कंटेंट यहाँ के अंदर इंडिजिनस है। मतलब सरकार ये कहती है भैया हम लोग हमारे देश को आत्मनिर्भर बनाएंगे डिफेंस के अंदर, तो उसके उसके बहुत बड़ी एग्जाम्पल है आत्मनिर्भर बनने का। अभी तक हम लोग क्या है, रशिया वगैरह से इंपोर्ट किया करते थे एंटी सबमरीन शिप्स वगैरह को, अब हम लोग खुद ही बनाएंगे। अठहत्तर मीटर जो है इसकी लेंथ है और नौ सौ टन जो है इनका डिस्प्लेसमेंट वेट है। पच्चीस नोट्स की स्पीड में जा सकती हैं, अठारह सौ नॉटिकल माइल्स तक ये ट्रैवल कर सकती हैं। तो काफ़ी बड़ा एरिया जो है वो इंडिया की कोस्ट लाइन से ये कवर कर सकती हैं। तो it's a good news, Atmanirbhar Bharat की तरफ एक और हमारा छोटा सा कदम है ये, खासकर डिफेंस सेक्टर के अंदर में। ठीक है, चलिए, कुरकुमा अंगमिनिसिस, ये कहते हैं कि प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा मत जाना मेरी, ये है भला ये, ठीक है, ये फ्लावरिंग प्लांट है, ठीक है, और ये फ्लावरिंग प्लांट देखा गया कहाँ पे, नागालैंड में, और एक्चुअली बाई एक्सीडेंट डिस्कवर किया गया है, कोई स्पेशली डिस्कवर करने के लिए नहीं निकला था। वो सिंपली कुछ साइंटिस्ट लोग क्या है, खेतों का सर्वे कर रहे थे और सर्वे करते करते उनको ये दिख गया, इन्होंने फोटो क्लिक किया, बाद में घर पे आए, कंप्यूटर वगैरह में मैच करने की कोशिश की तो ये किसी से मैच ही नहीं हुआ। तो फिर बाद में थोड़ा देखा, पता लगा भाई ये तो एक नया स्पीसी हम लोगों ने डिस्कवर कर लिया है, और इस तरह से हम लोग इसको डिस्कवर कर बैठे। हालांकि ये म्यांमार बांग्लादेश के अंदर पाया जाता था पहले, लेकिन ये नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट में ये नया स्पीसी है फिलहाल, ठीक है। उस कॉन्टेक्स्ट में आपने याद रखना है। इसके बढ़िया से येलो फ्लावर्स होते हैं, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ की काफ़ी ज़्यादा होती हैं। म्यांमार वगैरह में, चाइना में इसको अलग अलग तरीके से यूज़ किया जाता है। मतलब जो पेट की बीमारियां होती हैं, गैस वगैरह किसी को बनती है, बदहजमी किसी को हो जाती है, उस केस में भी इसको एज अ हर्ब के बारे रूप में यूज़ किया जाता है, ठीक है। एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होता है बेसिकली, तो दवाइयों वगैरह में काफ़ी अच्छा खासा यूज़ होता है इसका। उस कॉन्टेक्स्ट में आप इसको जो है वो याद रख सकते हो। इसकी thirty to sixty centimetre high होती है। इसके जो लीव्स हैं वो लार्ज ग्रीन होते हैं, वाइब्रेंट येलो फ्लावर इसका होता है, और ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में पाया जाता है, ये आपने याद रखना है। ये बहुत ठंडे क्लाइमेट में नहीं पाया जाता, ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल में पाया जाता है। इसके लिए कौन सी कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं, जो मॉइस्ट होती हैं। मॉइस्ट मतलब वेट, मॉइस्चर अच्छा खासा होता है। वेल ड्रेन्ड सॉइल इसको चाहिए होती है, अच्छा खासा रेनफॉल उस सॉइल में होना चाहिए, और अच्छा खासा ऑर्गेनिक मैटर भी होना चाहिए। भैया सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर होगा तभी वो फर्टाइल होगी, राइट। तो फर्टिलिटी तो चाहिए होती है सबको, उस कॉन्टेक्स्ट में आप इसको याद कर सकते हो। मेडिसिनल यूज़ के अलावा इसको एज अ स्पाइस के रूप में भी यूज़ किया जाता है, मतलब मसाले वगैरह के तौर पे भी इसका यूज़ किया जाता है, खाने में टेस्टी होता है, मैंने ऐसा सुना है। तो एंटी एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, डाइजेस्टिव इश्यूज में इसको यूज़ किया जाता है। ये आपने थोड़ा सा याद रखना है। तो प्रीलिम्स के लिए दो चार चीज़ें, एक तो इसका एप्लीकेशन वाला पार्ट, कहाँ पे इसका यूज़ होता है, कौन से स्टेट में ये पाया गया है, नागालैंड में। ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन याद रखोगे लिए सफिशिएंट है। येलो कलर का इसका फ्लावर होता है, बस प्रीलिम्स के लिए इन्फॉर्मेशन काफ़ी है, दो नंबर आपको मिल जाएंगे इससे। चलिए, सुगम्य भारत ऐप, सुगम्य भारत ऐप हम लोगों ने दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च की थी, ठीक है। इसको लॉन्च करने का पर्पस ये था कि जो लोग डिसेबल्ड हैं या फिर जो लोग एल्डरली हैं, अब क्या हो, जैसे मान लो किसी बिल्डिंग में जाते हो भाई, उस बिल्डिंग में लिफ्ट नहीं है, ठीक है, आपको पांचवें फ्लोर पे जाना है, लिफ्ट है नहीं, तो एक डिसेबल आदमी, एक बुजुर्ग आदमी सीढ़ियों से चढ़ के कैसे जाएगा? इसका मतलब वो जो बिल्डिंग है वो डिसेबल्ड और एल्डरली फ्रेंडली नहीं है। अब मान लो किसी बस में चढ़ना है आपको, उस बस में लो फ्लोर सीढ़ियां ही नहीं है, तो एक बुजुर्ग आदमी डिसेबल्ड उसमें कैसे चढ़ेगा? तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर हमारी बिल्डिंग्स में या कहीं और भी ऐसी चीजें जो कि डिसेबल्ड के लिए होनी चाहिए लेकिन नहीं है, वो कंप्लेंट आप कहां पे करोगे? उसके लिए हम लोगों ने सुगम्य भारत ऐप बनाई थी। तो जो डिसेबल्ड लोग हैं, अगर उनको ऐसी समस्या होती है तो वो क्या कर सकते हैं, वहाँ की पिक्चर क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और यहाँ कंप्लेंट भी कर सकते हैं। तो फिर बाद में जो है सरकार उसको सोल्व करती है। तो अभी पिछले कुछ सालों में फोर्टीन हंड्रेड जो है ऐसी कंप्लेंट आई हैं इस ऐप के ऊपर, जिनमें से सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लेंट को रिजोल्व कर दिया गया है। इसीलिए थोड़ा सा ये न्यूज़ में था। अब सरकार क्या कर रही है, अब सरकार ये कर रही है कि भाई इसके अंदर जो कमियां थी इस ऐप के अंदर वो दूर करने की कोशिश कर रही है सरकार। तो इसको रीडिजाइन करने का काम चल रहा है। अब हम लोग इसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले फीचर भी यूज करेंगे, जिसमें होगा क्या, इंडिया में अलग अलग लैंग्वेजेस के अंदर, ठीक है, ये आएगा। अब आप इसमें तमिल, मलयालम, हिंदी, पंजाबी, हर किसी में आप इसका यूज कर सकते हो। तो एक कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन करना आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि अभी अलग लैंग्वेज आपके लिए समझना आसान हो गया। पहले हिंदी और इंग्लिश में हुआ करता था, राइट। तो एक तो वो बहुत अच्छी चीज़ इसके अंदर जो है यहाँ पे होने वाली है। ऑब्वियसली डिसेबल्ड लोगों की हेल्प करना सिर्फ जिम्मेदारी ही नहीं है, ये ड्यूटी भी है सरकार की। हमारे देश में दो परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जो कि डिसेबल्ड हैं, दिव्यांग हैं। तो भाई दो परसेंट पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है एक सौ चालीस करोड़ जनता के बीच में। तो इतने सारे लोगों के लिए बिल्डिंग्स अवेलेबल ही नहीं है। तो सवाल यह है कि जो बिल्डिंग्स अप्रूव होती हैं या आगे फ्यूचर में होंगी, ये मैंडेटरी कर दिया जाए सरकार के द्वारा कि वहाँ पे वो डिसेबल्ड मैंडेटरी प्लान बनाएं, उसके बिना उनको अप्रूवल नहीं मिलेगा। इसके लिए आई I T Kharagpur या कुछ और इंस्टीट्यूशंस हैं जो मिलके काम भी कर रहे हैं कि कैसे ये बिल्डिंग्स में जो है वो अप्लाई हो सकता है। उस कॉन्टेक्स्ट में आप इसको थोड़ा पढ़ें। तो मेंस वाला थोड़ा एंगल है इसके अंदर, प्रीलिम्स वाला तो ऑब्वियसली है ही। चलिए, डेमस अंडर कृषि विज्ञान केंद्र, तो ये है क्या बेसिकली, इसका नाम है डिस्ट्रिक्ट एग्रो मेटीरियोलॉजिकल यूनिट्स। तो जैसे हमारा I am D है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ये तो यूनियन सेंट्रल लेवल पे काम करता है। इन्होंने क्या किया हुआ है, कुछ छोटी छोटी यूनिट बना रखी हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जिसे हम लोग कहते हैं डिस्ट्रिक्ट एग्रो मेट्रोलॉजिकल यूनिट, ठीक है, तालुक लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। तो जब भी कोई वेदर के रिगार्डिंग रिपोर्ट आती है, चाहे वो soil, weather, temperature, rainfall, वो जो इंफॉर्मेशन होती है जो सैटेलाइट से I am D से इनको मिलती है, फिर ये उसको बाद में लोकल न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश करते हैं ताकि आम किसान उसको पढ़ सके। इतना ही नहीं, किसानों को टेक्स्ट मैसेज के थ्रू या व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू भी इंफॉर्मेशन दी जाती है कि भाई आपके डिस्ट्रिक्ट में आज इतनी बारिश होगी, कल को इतनी बारिश हो सकती है, इतना टेम्परेचर होगा, ये सब होगा। तो जब किसानों को ग्राउंड लेवल पे वो जानकारी मिलेगी अपनी डिस्ट्रिक्ट के बारे में, तो वो ज़्यादा बेटर तरीके से अपनी क्रॉप्स को मैनेज कर सकते हैं। तो उस पर्पज़ के लिए एग्रीकल्चर एडवाइजरी के रूप में ये किया गया था डिस्ट्रिक्ट और सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, इसलिए थोड़ा सा जो है वो न्यूज़ में था। प्रॉब्लम ये हुई इसमें कि नीति आयोग ने ये कहा कि ये जो पूरा मॉडल है ना वो बेकार है।
ये जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे लोग जो हैं कुछ नहीं करते, सारा काम I am D करता है और ये ऑटोमेटेड है, मतलब कंप्यूटर से होता है। और कई सारे डिस्ट्रिक्ट एग्रो मेट्रोलॉजिकल यूनिट्स को बंद कर दिया गया नीति आयोग के कहने पे। नीति आयोग ने यह भी कहा कि इनको प्राइवेटाइजेशन किया जाए, तो कई प्राइवेट कंपनीज भी यहाँ पे इन्वॉल्व हो गई। अब प्राइवेट कंपनी का तो सीधा सा मकसद होता है भाई उसको प्रॉफिट कमाना है, उसको किसानों के वेलफेयर से कुछ मतलब नहीं होता। तो उसकी वजह से कुछ जगह पे ये प्राइवेट कंपनीज ने सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल शुरू कर दिया। तो किसान पहले यहाँ पे पैसा पे करते हैं, उसके बाद इनको इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो बेसिकली ये प्राइवेटाइजेशन यहाँ पे हो गया। तो उसको लेके भी थोड़ा सा ये न्यूज़ में था। अब सरकार का ये कहना है कि हम लोग ये जो डिस्ट्रिक्ट एग्रो मेट्रोलॉजिकल यूनिट्स थी भाई, काफ़ी क्रिटिसिज्म के बाद इन्होंने कहा हम इनको रिवाइव करेंगे, जिनको बंद कर दिया गया था उनको दोबारा से ओपन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, और जो मतलब जो पैसे वाला इशू है उसको भी रिजोल्व करने की कोशिश करेंगे, ऐसा इन्होंने कहा है। ये सब होता है आई सी ए आर के अंडर में ऑब्वियसली, क्योंकि ये इंडिया की सबसे बड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूशन है एग्रीकल्चर वाले मामले में। जब ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था तो इसका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा था। जब हाई वैरायटी की हम लोग सीड्स डेवलप कर रहे थे तो आई सी एम आर ने बहुत काम किया था। देश भर में हंड्रेड से ज़्यादा इसके इंस्टीट्यूट्स हैं और सेवेंटी फोर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हमारे देश में हैं जो आई सी ए आर के अंडर में काम करती हैं। तो आई सी ए आर और I am D मिलके जो है वो सब करने वाले हैं, क्योंकि ये जो डिस्ट्रिक्ट एग्रो मेट्रोलॉजिकल यूनिट्स बनाई गई थी ना, ये आई सी ए आर के कैंपस में बनाई गई थी, ठीक है। जहाँ जहाँ पे आई सी ए आर के सेंटर थे वहाँ पे इनको एस्टेब्लिश कर दिया गया। फिर वहाँ से लोकल न्यूज़पेपर में लोकल लैंग्वेज में वो इन्फॉर्मेशन किसानों के साथ शेयर की जाती थी। वो पूरा प्रोसेस जो है यहाँ पे रहता है। चलिए, पोलरिस डॉन मिशन क्या है बेसिकली? नाइनटीन सेवेंटी टू के मिशन के बाद से अमेरिका का जो मिशन था अपोलो मिशन, जहाँ पे लोग चांद पे जाया करते थे इस मिशन के थ्रू, बहुत सारे लोग चांद पे गए उस दौरान में, क्योंकि रशिया और अमेरिका के बीच में जो इश्यूज चलते थे उस समय, है ना, कोल्ड वॉर का ज़माना था भाई, तो बहुत कुछ नासा ने किया। लेकिन नाइनटीन सेवेंटीज़ तक आते आते लोगों का इंटरेस्ट खत्म हो गया इस सारे प्रोसेस में, और अमेरिका का जो फोकस है वो वियतनाम के ऊपर चला गया। तो उसके बाद इन प्रोजेक्ट्स को बंद कर दिया गया, चांद के ऊपर भेजना वगैरह वो सब बंद हो गया। लेकिन उसके बाद से अभी तक किसी प्राइवेट कंपनी ने स्पेस के अंदर एस्ट्रोनॉट्स को नहीं भेजा था। पहली बार नाइनटीन सेवेंटी टू के बाद कोई प्राइवेट कंपनी जिसका नाम है स्पेसएक्स, जो कि इलॉन मस्क की कंपनी है, ये चार एस्ट्रोनॉट्स को भेजने वाली है स्पेस में फॉर the space walk, ठीक है। और ऐसा नहीं कि दो सौ तीन सौ किलोमीटर, fourteen hundred kilometre from the surface ये लोग जाने वाले हैं।
पहली बार ऐसा को कोई प्राइवेट कंपनी ये भेजने वाली है, ठीक है। इस पूरे मिशन का नाम रखा गया है पोलरिस डॉन मिशन, ये आपने याद रखना है। क्या है पोलरिस डॉन मिशन? इसके तहत ये प्राइवेट मिशन है, चार एस्ट्रोनॉट्स जो है वो स्पेस में जाएंगे। स्पेस एक्स का जो फाल्कन नाइन रॉकेट है वो इनको लेके जाएगा, और जो स्पेसक्राफ्ट में ये लोग जाएंगे उसका नाम रखा गया है रेजिलियंस। तो ये थोड़ा थोड़ा आपने याद रखना है। लेकिन ये कोई ऐसा एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए नहीं जा रहे हैं। ओबियसली वो तो हो ही सकता है साथ के साथ, मतलब कमर्शियल पर्पज तो हो ही सकता है भाई, प्राइवेट कंपनी है तो पैसा तो कमाएगी, लेकिन उसके साथ साथ साइंटिफिक रिसर्च भी इनको करना है कि हाई अर्थ ऑर्बिट में जो है, हाई अर्थ ऑर्बिट में जब इंसान जाता है तो उनके ऊपर रिएक्शंस का असर होता है, वो कैसे होगा उसको स्टडी करने के लिए ये होगा। फ्यूचर में कमर्शियल स्पेस वॉक और ज़्यादा एक्सपेंड हो सके तो उसके लिए वो लोग टेस्टिंग करेंगे, ठीक है ऐसा। और जो माइक्रोग्रेविटी पे हमारी बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करती है उसको लेके हम लोग काम करने वाले हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे बेसिकली देखी जाएंगी। एक बेल्ट होती है हमारे यहाँ पे जिसका नाम है एलन वॉन एलन बेल्ट, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको जूम करके। तो हमारे अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके अंदर थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड किलोमीटर के बीच में एक रीजन होता है जिसको बोला जाता है वैन एलन बेल्ट। इस बेल्ट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स होते हैं, मतलब चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, ज्यादा इलेक्ट्रॉन होते हैं, थोड़े से प्रोटॉन होते हैं। जब हम लोग स्पेस में जाते हैं सैटेलाइट के थ्रू तो ये वैन एलन बेल्ट का इंपैक्ट हमारे ऊपर पड़ता है, ह्यूमंस के ऊपर भी पड़ता है और हमारे सैटेलाइट के ऊपर भी पड़ता है। कई बार वो डैमेज भी हो जाते हैं उसकी वजह से। नाइनटीन फिफ्टी एट में इसको सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था मिस्टर जेम्स वैन एलन के द्वारा, जिसके नाम पे ये पड़ा हुआ है। जब सोलर विंड्स आती हैं सन से तो वैन एलन बेल्ट हमें कई मायने में प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवाता है, ठीक है, वो अर्थ पर पहुंचने से रुक जाती हैं। तो ये वैन एलन बेल्ट का क्या इंपैक्ट होगा इन एस्ट्रोनॉट्स के ऊपर और सैटेलाइट्स के ऊपर, वो भी स्टडी करने वाला है ये पोलारिस डॉन मिशन। तो ये थोड़ा थोड़ा सा आपने इसमें जो है याद कर सकते हो। चलिए, तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद।